हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग घरों में अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे एंड मस्त होंगे। मैं आप सब लोगों का Current Nomics यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सब लोगों को पता है, हम बजट का, बजट की सीरीज़ का Part-1 कंप्लीट कर चुके हैं और आज इस सीरीज़ के अंदर आज हम आपके सामने लेकर आए हैं बजट स्पेशल सीरीज़ का Part-2। आई होप आप सब लोगों को बजट का Part-1 काफ़ी पसंद आया होगा। जिन भी लोगों ने अभी बजट का Part-1 नहीं देखा है वो उसको ज़रूर से देखें, अपने सभी दोस्तों को शेयर करें, Current Nomics यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, बजट से रिलेटेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हमारे टेलीग्राम चैनल पर Current Nomics पर जल्दी ही उपलब्ध करवा दिए जाएंगे और उस चैनल का डिस्क्रिप्शन हमारे कमेंट बॉक्स में आपको उपलब्ध हो जाएगा, वहां से आप इसको चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज हम स्टार्ट करेंगे Current Nomics की Rajasthan budget स्पेशल सीरीज़ का Part-2। मैंने आपको पहले भी बताया था, ये सीरीज़ Rajasthan के सारे के सारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर हम factual as well as analytical दोनों एस्पेक्ट्स का हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे, तो आप लोगों के लिए एग्ज़ाम्स में ये सीरीज़ काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। फर्स्ट सीरीज़ के अंदर हमने बजट के सारे के सारे जो कॉन्सेप्चुअल एस्पेक्ट्स थे, सारा का सारा बजट का बेसिक्स का पार्ट था, वो सब हम डिस्कस कर चुके थे। आज हम जो स्टार्ट करेंगे हमारा fifteenth finance commission and Rajasthan budget का क्या कंपैरिजन होगा, Rajasthan Budget को कितना अलोकेशन मिला है, फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन से वो कम हुआ है या ज़्यादा हुआ है। उसके बाद हम बात करेंगे Rajasthan Budget के साथ संकल्प की और वन बाय वन हर एक सेगमेंट को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, साथ में देखेंगे किस सेगमेंट से क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं पूरी एनर्जी के साथ। आप सब लोग इस सीरीज़ को देखने के लिए तैयार हो जाइए। चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्लाइड पर। देखो, आपको नेक्स्ट स्लाइड यहाँ से दिखाई दे रही होगी हमारी। इसके अंदर देखो आपको क्या दिखाया हुआ है। ये स्लाइड भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है, इसको मैं थोड़ा सा जूम करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये स्लाइड क्यों महत्वपूर्ण है? इस स्लाइड में आप देखोगे Rajasthan का जो बजट है उसमें जो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स पर जो फंड अलोकेट किया गया है वो दिखाया गया है। यहाँ से मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखो, सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण सेक्टर आता है एजुकेशन। आप देखोगे Rajasthan ने 19.3% फंड किस पर अलोकेट किया है? एजुकेशन सेक्टर पर। तो लगभग 19% Rajasthan के 2020-21 के बजट में किस पर एलोकेट किया गया है? एजुकेशन पर। साथ में एक और चीज़ आप देखोगे, जो एवरेज एजुकेशन पर फंड अलोकेट होता है, एवरेज का मतलब जो सारे राज्यों के द्वारा, सब राज्यों के द्वारा अलग-अलग फंड अलोकेट होगा, किसी में 20% होगा, किसी में 10 होगा, किसी में 12 होगा, किसी में 25 भी होगा।
अगर सबका एवरेज निकालूं तो वो एवरेज आपको देखने को मिलेगा 15.9%। कितना देखने को मिलेगा? 15.9%। तो Rajasthan के बजट के अंदर एवरेज से ज़्यादा फंड किस पर एलोकेट किया गया है? हमारे एजुकेशन सेक्टर पर। तो आपको ध्यान रखना है, अभी मैं आपको जब एजुकेशन सेक्टर पढ़ाऊंगा तो अमाउंट भी बताऊंगा कितना अमाउंट एजुकेशन सेक्टर पर एलोकेट किया गया है। अभी आपको क्या याद रखना है, Rajasthan के बजट ने 19.3% फंड एजुकेशन पर एलोकेट किया है, जो कि एवरेज फंड एलोकेशन से ज़्यादा है। अब एवरेज कितना है? 15.9%। ये हुआ एजुकेशन का। दूसरा सेक्टर देखो हमारा हेल्थ वाला। हेल्थ वाले सेक्टर के अंदर कितना फंड एलोकेट किया गया है ये भी आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर आप देखोगे हेल्थ के अंदर कितना एलोकेट किया गया है, 7.1%। कितना? 7.1% फंड Rajasthan के बजट में हेल्थ सेक्टर पर एलोकेट किया गया है, जो कि एवरेज से ज़्यादा है। एवरेज फंड कितना है? 5.3%। कितना है? 5.3%। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि हेल्थ सेक्टर पर Rajasthan ने एलोकेट किया है 7.1%, जबकि एवरेज कितना है? 5.3%। एवरेज सबको समझ में आ गया होगा। एवरेज का मतलब सब राज्यों ने अलग-अलग फंड एलोकेट किया होगा, किसी ने 5, किसी ने 7, किसी ने 9, किसी ने 11। हम अगर उनका एवरेज निकालते हैं तो एवरेज कितना आता है? 5.3%। तो Rajasthan का फंड एलोकेशन एवरेज से ज़्यादा है, किस सेक्टर में? एजुकेशन में भी और हेल्थ सेक्टर में भी। लेकिन आप देखोगे सबसे महत्वपूर्ण चीज़, एग्रीकल्चर सेक्टर में Rajasthan ने कितना एलोकेट किया है? 5.5%, जबकि एवरेज कितना है? 7.1%। मतलब एग्रीकल्चर के सेक्टर में Rajasthan ने जो बजट में फंड एलोकेट किया है वो एवरेज से क्या है? कम है। एवरेज राज्यों ने कितना एलोकेट किया है? 7.1%, जबकि Rajasthan ने कितना एलोकेट किया है? 5.5%। तो ध्यान रखना है, एजुकेशन में लगभग 19% फंड, हेल्थ में लगभग 7% फंड, एग्रीकल्चर में 5.5% फंड Rajasthan के बजट में एलोकेट किया गया है। रूरल डेवलपमेंट में कितना है? 6.4% और पुलिस को कितना है? 3.4%। तो आप देखोगे पुलिस के केस में भी हमारा फंड एलोकेशन क्या है? कम देखा गया है। ठीक है, पुलिस में अगर, अगर आप देखोगे एवरेज कितना है? 4.1 और Rajasthan ने कितना एलोकेट किया है? 3.4। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपके एमसीक्यू में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन किस टाइप से बनेगा? Rajasthan में आपको चार सेक्टर दे दिए जाएंगे और बोला जाएगा कि निम्न में से किस सेक्टर में Rajasthan Budget द्वारा सर्वाधिक फंड एलोकेट किया गया है। अगर मैं आपको चार सेक्टर दे दूं यहाँ पर, एजुकेशन, हेल्थ, एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट, तो आपको पता होना चाहिए सबसे ज़्यादा एजुकेशन पर है, देन सेकंड नंबर पर किस पर है? हेल्थ पर है, थर्ड पर आप देखोगे यहाँ रूरल डेवलपमेंट पे है और फोर्थ में आपके पास एग्रीकल्चर पर है। तो आपको यहाँ पर ऑर्डर भी याद होना चाहिए। आप साथ में यहाँ से नोट्स मेकिंग भी कर सकते हैं, काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके एग्जाम्स के लिए।
एक भी क्वेश्चन इस सीरीज़ से बाहर नहीं जाने वाला, तो बड़े ध्यान से देखना। ये सारे सेक्टर्स मैंने आपको समझा दिए हैं। अब देखिए, अब वापस हम नेक्स्ट स्लाइड पर आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड देखिएगा आप। अब नेक्स्ट स्लाइड है हमारी फाइनेंस कमीशन वाली, इसको भी ध्यान से देखना। यहाँ पर हमें क्या चीज़ समझनी है इस स्लाइड के अंदर, जो हमारी फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन वाली स्लाइड है, यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें ध्यान देनी है। आप सब लोगों को पता है अभी हाल ही में हमारे फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट रिलीज़ की गई थी और आपको पता है एक अप्रैल 2020 से लेकर इकतीस मार्च 2025 तक हमारे पंद्रहवें वित्त आयोग की जो अनुशंसाएं हैं वो लागू होगी। तो आपको पता है लगभग इकतालीस प्रतिशत फंड अलोकेशन किया गया है, किसके द्वारा? फाइनेंस कमीशन के द्वारा सेंटर के स्टेट को अलोकेट किया जाएगा। अगर सोचो सौ रुपये टैक्स के रूप में कलेक्ट किया गया है तो उसमें से इकतालीस रुपये किसके मध्य बांट दिए जाएंगे? राज्यों के मध्य बांट दिए जाएंगे। आपको ये चीज़ भी पता है कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा जो फंड अलोकेट किया गया था वो कितना था? बयालीस प्रतिशत, और जबकि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा कितना है? इकतालीस प्रतिशत। तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक प्रतिशत फंड की यहाँ पर कटौती की गई और उसका क्या कारण था? उसका कारण था, आप सब लोगों को पता है अभी जम्मू कश्मीर और लद्दाख को नया केंद्र शासित प्रदेश या नई यूनियन टेरिटरी बनाया गया है, तो उनके डेवलपमेंट के लिए ये एक प्रतिशत फंड सुरक्षित रखा जाएगा। किसके पास सुरक्षित रखा जाएगा? सेंटर के पास। सेंटर उस एक प्रतिशत फंड को किसके लिए यूज़ करेगा? लद्दाख एंड जम्मू कश्मीर दोनों यूनियन टेरिटरीज के डेवलपमेंट के लिए। तो एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि क्यों फाइनेंस कमीशन द्वारा जो धन आवंटित किया जाता है उसमें एक प्रतिशत की कटौती क्यों की गई? उसका कारण था बनने वाली दो नए केंद्र शासित प्रदेश जो कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख था, जिनके डेवलपमेंट के लिए एक प्रतिशत फंड फाइनेंस कमीशन ने सेंटर के पास क्या रखा है? सुरक्षित रखा है। दूसरा क्वेश्चन उठता है कि कितना प्रतिशत हिस्सा यहाँ पर Rajasthan को अलोकेट किया गया, क्योंकि जब हम Rajasthan का बजट पढ़ेंगे तो हमें पता होना चाहिए कि कितना प्रतिशत हिस्सा यहाँ पर Rajasthan को अलोकेट किया गया है। साथ में ये भी पता होना चाहिए कि जितना हिस्सा Rajasthan को अलोकेट किया गया है वो फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन से कम है या ज़्यादा है। ये भी आपको चीज़ पता होनी चाहिए कि Rajasthan का हिस्सा पहले से कम हुआ है या पहले से बड़ा है। आप यहाँ देखोगे Rajasthan को जो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा फंड आवंटित किया गया है वो कितना है? टू पॉइंट फोर फाइव प्रतिशत, जबकि पहले कितना था? टू पॉइंट थ्री वन प्रतिशत। तो काफ़ी नो थोड़ा सा इंक्रीज देखा गया है। आप देखोगे पहले टू पॉइंट थ्री वन था, अभी कितना हो गया? टू पॉइंट फोर फाइव। तो ध्यान रखना कि Rajasthan का जो अलोकेशन है उसमें काफ़ी मार्जिनल इंक्रीज देखा गया है। टू पॉइंट थ्री वन से बढ़कर कितना हो गया? टू पॉइंट फाइव फोर फाइव प्रतिशत हो गया है। मतलब फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने कितना आवंटित किया है? टू पॉइंट फोर फाइव प्रतिशत शेयर। ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। फाइनेंस कमीशन के बारे में आप सब लोग जानते हैं, इसका गठन हमारे संविधान के आर्टिकल टू एट्टी के तहत किया गया है। जो इसके सदस्य होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, उनकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति जी के द्वारा। और जो इसकी रिपोर्ट होती है वो केंद्र सरकार पर बाइंडिंग या बाध्यकारी नहीं होती, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तो फाइनेंस कमीशन के बारे में हम डिटेल में नहीं जाएंगे, अभी हम बजट के रेस्पेक्ट में जब इसको पढ़ेंगे तो आपको ध्यान रखना है कि फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के द्वारा 2.45% शेयर Rajasthan को अलोकेट किया गया है, जबकि फोर्टीन के द्वारा कितना किया गया था, 2.31% शेयर अलोकेट किया गया था। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। साथ में आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि किस राज्य को सबसे ज़्यादा शेयर इसके तहत आवंटित किया गया है, तो उसकी भी मैंने टेबल यहाँ पर बनाई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप देखो यहाँ पर फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन Rajasthan का शेयर कितना है, 2.45%। फोर्टीन के थ्रू कितना था Rajasthan का, 2.31%। जबकि अगर आपसे पूछा जाए, आपके एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि आपको चार राज्य दे दिए जाएंगे और बोला जाएगा कि अरेंज करो किस राज्य को फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा सबसे ज़्यादा शेयर मिला है, तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। यहाँ से सबसे ज़्यादा शेयर मिला है किसको, उत्तर प्रदेश को, कितना है, 7.35%। सेकेंड नंबर पे मिला है बिहार को, कितना है, 4.13%। थर्ड नंबर पे मिला है मध्य प्रदेश को, कितना है, 3.23%। फोर्थ नंबर पे मिला है वेस्ट बंगाल को, 3.08%। पांचवा मिला है महाराष्ट्र को, 2.52%। एंड सिक्स नंबर पे आता है हमारा Rajasthan, 2.45%। तो आपको ये भी याद रखना है कि Rajasthan का नंबर यहाँ पर कौन सा है, सिक्स नंबर पे आता है। अगर मैं फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के बारे में बात करता हूँ कि कितना प्रतिशत हिस्सा किसके द्वारा दिया गया है, केंद्र द्वारा राज्यों को अलोकेट किया गया है, तो Rajasthan का कितना है, 2.45%। आई होप ये सबको समझ में आया होगा। ऑर्डर सबको ध्यान रखना है, सबसे ज़्यादा यूपी है, सेकंड पे बिहार है, थर्ड पे मध्य प्रदेश है, फोर्थ पे वेस्ट बंगाल है, क्योंकि एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए मैंने इसको बजट से रिलेट किया है। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, यहाँ तक सबको क्लियर है। अब देखो आगे आ जाते हैं हम हम यहाँ पर देखते हैं ये वाला जो टारगेट्स था हमारा रेवेन्यू डेफिसिट का या फिस्कल डेफिसिट का, ये मैं आपको टारगेट्स बता चुका हूँ, ठीक है। ये पेज हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, आगे वाले पेज पर देखते हैं। ये वाला क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बन सकता है, इसलिए मैंने आपको शेयर यहाँ पर लिख दिया है। मैंने आप लोगों को बताया था कि Rajasthan में टैक्सेस के माध्यम से कितना कितना शेयर आता है या कितना प्रतिशत हिस्सा आता है, तो बजट में क्वेश्चन आ सकता है कि कितना प्रतिशत हिस्सा किस टैक्स के थ्रू आता है, तो ध्यान रखना सबसे ज़्यादा हिस्सा किसके थ्रू आएगा, स्टेट जीएसटी के थ्रू। कितना, 16.3%। कितना, 16.3% हिस्सा आपको मिलेगा स्टेट जीएसटी से। जीएसटी का मतलब सब समझते हैं, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, तो सबसे ज़्यादा हिस्सा 16.3%। दूसरा आप देखोगे सेल्स टैक्स एंड वेट के माध्यम से दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा मिलेगा, वो होगा 12.1%। कितना होगा, 12.1%। आपको पता है अभी सारे आइटम हमारे जीएसटी में नहीं आते, जैसा कि अल्कोहल नहीं आता, पेट्रोल नहीं आता, तो इन पर जो लगता है वो किसके माध्यम से कलेक्ट होगा, वेट के माध्यम से। तो इनको कितना प्रतिशत हिस्सा मिलता है, 12.1%।
थर्ड आएगा आपका स्टेट एक्साइज ड्यूटी 7.2 प्रतिशत। फोर्थ आएगा आपका stamp duty and registration fee 3.2 प्रतिशत। फिफ्थ आएगा आपका जो व्हीकल पर टैक्सेस लगते हैं 3.5 प्रतिशत। सिक्स आएगा आपका जो इलेक्ट्रिसिटी पर टैक्सेस वगैरह लगते हैं 1.6 और लैंड रेवेन्यू आएगा 0.3 परसेंट। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, चारों को दे दिया जाएगा और बोला जाएगा अरेंज करो किसको सबसे ज़्यादा हिस्सा मिलता है और किसको सबसे कम मिलता है। तो ध्यान रखना सबसे ज़्यादा हिस्सा आपको स्टेट जीएसटी से मिलेगा, then sales tax and VAT, then state excise duty, then stamp duty and so on. तो आपको ये भी याद रखना है, ये भी आपका बजट से क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए मैंने आपको ये भी यहाँ पर अलग से कवरेज दिया है। ठीक है, आगे बढ़े अब हम लोग। ओके, अब देखो यहाँ से भी थोड़े थोड़े क्वेश्चंस बन सकते हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये चीज़ भी, ध्यान से देखना आप इन सब चीज़ों को। यहाँ पर जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ बिल्कुल क्लियर देखना। यहाँ से पूछा जाएगा, पहली चीज़ तो पूछी जाएगी कि Rajasthan की per capita income कितनी है। अभी आप देखोगे जो बजट के अंदर डेटा रिलीज़ किया गया वहाँ पर आप देखो per capita income कितनी बताई गई, आपको मिलेगा यहाँ पर देखने को एक लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ उनसठ। कितनी per capita income है Rajasthan की? एक लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ उनसठ, जो कि सात प्रतिशत ज़्यादा है दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस की इनकम से। तो पहली चीज़ तो जो Rajasthan की प्रति व्यक्ति आई है दो हज़ार उन्नीस बीस में करंट प्राइस पर कितनी एस्टिमेट की गई? एक लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ उनसठ, जो कि दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस के एस्टिमेट्स से कितना ज़्यादा है? सात प्रतिशत ज़्यादा है। तो ये क्वेश्चन भी आपको बन सकता है कि Rajasthan में per capita income कितनी है दो हज़ार उन्नीस बीस में करंट प्राइसेस के आधार पर, तो उसका आंसर होगा एक लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ उनसठ, जो कि दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस उन्नीस से सात प्रतिशत ज़्यादा है। दूसरा क्वेश्चन आपको यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट से देखने को मिल सकता है। पूछा जाएगा कि पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे के अनुसार Rajasthan में अभी अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये 2017-18 का डेटा आया था जिसने बोला कि Rajasthan के अंदर अभी अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितनी है, पाँच परसेंट है, जबकि इंडिया की अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितनी है, सिक्स पॉइंट वन परसेंट है। तो ध्यान रखना Rajasthan में जो बेरोजगारी की दर है वो इंडिया में बेरोजगारी की दर से कम है, ऐसा बजट के डेटा में बोला गया कि Rajasthan में जो अनएम्प्लॉयमेंट की रेट है, जो बेरोजगारी की दर है वो कितना प्रतिशत है, फाइव प्रतिशत, जबकि इंडिया में कितनी है, सिक्स पॉइंट वन प्रतिशत। ध्यान रहेगा सबको कि Rajasthan में जो बेरोजगारी की दर है वो इंडिया में बेरोजगारी की दर से कम है। Rajasthan में है फाइव प्रतिशत, किसके अनुसार, जो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे दो हज़ार सत्रह अठारह के डेटा के अनुसार Rajasthan में पाँच प्रतिशत बेरोजगारी की दर है, जबकि इंडिया में कितनी है, सिक्स पॉइंट वन प्रतिशत। तो ये भी आपको फैक्ट याद रखना है, पूछा जा सकता है। और एक और महत्वपूर्ण फैक्ट मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा, आपको पता है कि हम इकोनॉमी को तीन सेक्टर्स में बांट देते हैं generally, primary sector, secondary sector और टर्सरी सेक्टर, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। आप देखोगे 2019-20 के डेटा के अनुसार हमारा क्या-क्या कंट्रीब्यूशन है। जो हमारा प्राइमरी सेक्टर है, आप देखोगे इन 2019-20 एग्रीकल्चर का, मैन्युफैक्चरिंग का और सर्विसेज का, तो कितना कितना शेयर दिखाया गया, 25% तो आपको मिलेगा किसका, एग्रीकल्चर का। कितना है एग्रीकल्चर का, 25%। मैन्युफैक्चरिंग का कितना है, 28%, और आपका सर्विस सेक्टर का कितना है, 47%। तो सबसे ज़्यादा किस सेक्टर का आपको देखने को मिलेगा, सर्विस सेक्टर का 47%। सेकंड पे आपको मिलेगा मैन्युफैक्चरिंग का 28% और थर्ड पे मिलेगा आपको एग्रीकल्चर का 25%। तो आपको ये याद रखना है, तीनों के अंदर ग्रोथ देखी गई है। एग्रीकल्चर के अंदर 5.7% है, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर सबसे कम ग्रोथ है 2% और 6.9% ग्रोथ देखी गई है आपकी किसकी, सर्विस सेक्टर की। तो आपको ध्यान रखना है, ये तीनों का कंट्रीब्यूशन भी यहाँ पर एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। मैंने आपको ये वाला कवर करवा दिया था Rajasthan का ग्रोस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। मैंने आपको स्टार्टिंग के स्लाइड में ही यह चीज़ आपको एक्सप्लेन कर दी थी कि जैसे इंडिया का जीडीपी होता है और Rajasthan का क्या होगा, ग्रोस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट। यहाँ पे एक वर्ड हम लगा देंगे, स्टेट राज्य सकल घरेलू उत्पाद। तो आपको ये क्वेश्चन ध्यान रखने हैं। per capita income से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट से क्वेश्चन पूछा जा सकता है और किस सेक्टर का कितना कितना कंट्रीब्यूशन है आपका एग्रीकल्चर का, मैन्युफैक्चरिंग का और सर्विसेज का। ये भी आपको यहाँ से डेटा याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये डेटा शेयर कर रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, ठीक है। अब आते हैं हमारे सबसे महत्वपूर्ण पार्ट पर, बजट के। बजट को इस बार सात संकल्पों में बांटा गया है और वैसे ही हम बजट की स्टडी करेंगे। वन बाय वन हम संकल्प यहाँ से स्टार्ट करेंगे और उसको फर्दर हम कंटिन्यू करेंगे। तो पहले देखते हैं कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा बजट को किन-किन संकल्पों में बांटा गया। पहला संकल्प क्या लिया गया, nirogi Rajasthan. पहला संकल्प क्या था आपका, nirogi Rajasthan. दूसरा संकल्प क्या है, संपन्न किसान, जिसको हम बोलेंगे प्रॉस्पेरियस फार्मर। फर्स्ट तो क्या रहेगा, nirogi Rajasthan. दूसरा क्या रहेगा आपका, प्रॉस्पेरियस फार्मर, समृद्ध किसान, संपन्न किसान। तीसरा संकल्प आपका क्या रहेगा, महिला, बाल एवं वृद्ध कल्याण, वुमन का, चाइल्ड का और एल्डरली पर्सन का वेलफेयर तीसरे संकल्प के अंदर डाला गया। फोर्थ के अंदर डाला गया सक्षम मजदूर, छात्र, युवा और जवान, empowered labours, students and youth. Empowered कौन कौन, स्टूडेंट्स भी है, लेबर्स भी है और यूथ भी है। ये चौथे संकल्प के अंदर डाला गया। पांचवा संकल्प किस पर आधारित है, आपके एजुकेशन सेक्टर पर।
छठा संकल्प किस पर आधारित है? आपकी बेसिक एमिनिटीज़, वाटर हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गई और रोड हो गया, पानी, बिजली व सड़कों का मान। सातवां संकल्प किस पर आधारित है? आपका स्किल और टेक्निकल एजुकेशन पर या स्किल एवं टेक्निकल आपकी चीज़ों पर, तो इसको हम बोलेंगे कौशल व तकनीक प्रदान। तो इन सात संकल्पों के अंदर Rajasthan के बजट को डाला गया। आप इसको इंग्लिश में भी देख सकते हैं। First nirogi Rajasthan, second prosperous farmer, third women and child welfare, fourth हो गया आपका capable labourers, student and youth, fifth हो गया आपका एजुकेशन, सिक्स हो गया water electricity and roads, and seven हो गया स्किल एंड टेक्नोलॉजी। इन सात संकल्पों में Rajasthan के बजट को बांटा गया है। तो आपको ये भी याद रखना है कि Rajasthan के बजट में कितने संकल्प इस बार पारित किए गए हैं, एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं वन बाय वन, हम एक एक संकल्प को यहाँ पर डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे और काफ़ी बारीकी से उस संकल्प को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अब देखो, पहला संकल्प जब मैं nirogi Rajasthan की बात करूंगा तो आप सब लोगों को पता है अभी Rajasthan गवर्नमेंट के द्वारा निरोगी Rajasthan स्कीम की शुरुआत की गई थी। आप सब लोगों को पता है दिसंबर 2019 में जब कांग्रेस गवर्नमेंट ने अपनी पहली वर्षगांठ मनाई थी तब उन्होंने निरोगी Rajasthan स्कीम लॉन्च की थी। आप सब लोगों को ये भी पता है निरोगी Rajasthan स्कीम के अंदर एक तो डेडिकेटेड वेबसाइट होगी और दूसरा कॉल सेंटर होगा। साथ में जो निरोगी Rajasthan स्कीम है उसमें किस पर फोकस किया गया है? एल्डरली या जेरियाट्रिक केयर में बोल सकता हूँ, जो आपके वृद्धजन हैं उन पर फोकस किया गया है, आपकी वीमेंस पर फोकस किया गया है, उसके अलावा चाइल्ड पर फोकस किया गया है। साथ में आप देखोगे नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़, जो आपकी गैर संचारी बीमारियां हैं, आपकी लाइफ स्टाइल डिजीजेज है जो आपकी जीवन शैली में परिवर्तनों की वजह से होती है, इन सब चीज़ों का फोकस किस पर किया गया है? निरोगी Rajasthan स्कीम के तहत किया गया है। तो पहली चीज़ तो आपको निरोगी Rajasthan स्कीम को अच्छे से पढ़ना है। दिसंबर 2019 में जो कांग्रेस गवर्नमेंट की फर्स्ट एनिवर्सरी थी, 17 दिसंबर 2019 को कांग्रेस गवर्नमेंट की फर्स्ट एनिवर्सरी पर इसको लॉन्च किया गया था। ये स्कीम के अंदर एक तो आपको डेडिकेटेड वेबसाइट जिसको हम बोलेंगे समर्पित वेबसाइट और दूसरा एक कॉल सेंटर स्थापित किया गया है। साथ ही में इस योजना के तहत किसको लक्ष्य किया गया है? जो आपके बुजुर्ग हैं, आपकी महिलाएं हैं, उसके अलावा बच्चे हैं, उनके स्वास्थ्य को यहाँ पर विशेष फोकस किया जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर जो गैर संचारी बीमारियाँ हैं, नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस हैं, उन पर यहाँ पर फोकस किया गया है। साथ में जो आपकी लाइफस्टाइल डिजीजेस हैं, जो आपकी जीवन शैली में चेंजेस की वजह से होती है, जैसे आप देखोगे बीपी आप आजकल काफ़ी ज़्यादा चलन में है, बीपी हो गया, शुगर हो गया, तो इन सब बीमारियों के लिए एक अहम रणनीति निरोगी Rajasthan स्कीम के तहत बनाने का प्रावधान इन्होंने किया है। तो एक बार आप निरोगी Rajasthan स्कीम भी अच्छे से पढ़ें ताकि बजट के अंदर पहला जो संकल्प है उसको आप अच्छे से क्लियर कर सकें। अब देखो, पहली चीज़ आपको यहाँ से पहला क्वेश्चन क्या आएगा? पहला क्वेश्चन आएगा जो आपका मेडिकल और हेल्थ है। जब मैं अगर चिकित्सा और स्वास्थ्य की बात करूंगा तो यहाँ पर कितने करोड़ का बजट आवंटित किया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर।
आपको दिखेगा चौदह हज़ार पाँच सौ तैंतीस करोड़ का। आप लगभग ध्यान रख सकते हैं कि लगभग साढ़े चौदह हज़ार करोड़ का बजट का प्रावधान किस पर किया गया है, आपके चिकित्सा एवं स्वास्थ्य पर। एग्जैक्ट डेटा है आपका चौदह हज़ार पाँच सौ तैंतीस करोड़ सैंतीस लाख रुपए का प्रावधान इस स्कीम के तहत या इस क्षेत्र में किया गया है। तो ध्यान रखना, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य में कितना बजट अलोकेट किया हुआ है, लगभग साढ़े चौदह हज़ार करोड़ रुपए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है जो कि इस बार आपने देखा होगा आर एस मेंस 2018 के अंदर पूछा गया। क्वेश्चन क्या था कि पांच कोई सी भी ऐसी स्कीम का नाम लिखो जो Rajasthan में हेल्थ हेल्थ डिपार्टमेंट के द्वारा संचालित की जा रही है या Rajasthan में हेल्थ से रिलेटेड समस्याओं से निपटने के लिए संचालित की जा रही है। अगर आप देखोगे यहाँ पर आपको पांच नाम इजीली मिल जाएंगे। अगर मैं बोलूँ पहला नाम हो जाएगा मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना, दूसरा हो जाएगा मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना, तीसरा जनता क्लिनिक। आपको पता है दिल्ली में जो मोहल्ला क्लिनिक थे उनसे ये कॉन्सेप्ट लिया गया जनता क्लिनिक वाला, तो तीसरा हो गया आपका जनता क्लिनिक। चौथा आपका जो आयुष्मान भारत स्कीम है उसको Rajasthan में क्या नाम से बोला जाएगा, आयुष्मान भारत महात्मा गांधी Rajasthan स्वास्थ्य बीमा। क्या बोलेंगे, आयुष्मान भारत महात्मा गांधी Rajasthan स्वास्थ्य बीमा, यहाँ पर लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। और पांचवी स्कीम आपकी कौन सी होगी, nirogi Rajasthan. तो अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सी ऐसी स्कीम है जो Rajasthan में हेल्थ सेक्टर के द्वारा चलाई जा रही है, तो आप क्या बोलोगे, पहली स्कीम मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना, दूसरी क्या बोलोगे, मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना, तीसरी क्या बोलोगे, जनता क्लिनिक, और फोर्थ हो गया आपका आयुष्मान भारत महात्मा गांधी Rajasthan स्वास्थ्य बीमा, और आपका सिक्स हो गया nirogi Rajasthan. और भी काफ़ी सारी स्कीम्स हैं, लेकिन आपको इन सब स्कीम्स का नाम याद रखना है क्योंकि इनका मेंशन बजट के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में किया गया है। ध्यान रखना, हमारा सारा का सारा डेटा ऑफिशियल डॉक्यूमेंट से मिलेगा, सारा का सारा फाइनेंस मिनिस्ट्री या बजट की जो ऑफिशियल साइट से वहीं से हमने डेटा कलेक्ट किया है। तो पहला क्वेश्चन तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, पहले संकल्प के अंदर आपको nirogi Rajasthan yojana के बारे में पता होना चाहिए, कब लॉन्च की गई है, क्या-क्या उसके अंदर फैक्टर है, किन-किन पर फोकस किया गया है। दूसरा क्वेश्चन, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य क्षेत्र में Rajasthan Budget द्वारा कितना फंड अलोकेट किया गया है, आंसर हो जाएगा आपका चौदह हज़ार पाँच सौ तैंतीस करोड़ रुपए। तीसरा, Rajasthan में हेल्थ सेक्टर में कौन-कौन सी योजनाएं संचालित की जाती है, मैंने आपको पाँच छः योजनाओं के नाम बता दिए। अब एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, आपको पता है कि यहाँ पर जो आपका निरोगी Rajasthan अभियान है इसको और बूस्ट प्रदान करने के लिए एक कोष की स्थापना की गई है, एक फंड की स्थापना की गई है जिसका नाम है निरोगी Rajasthan प्रबंधन कोष। आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा क्या नाम है, nirogi Rajasthan प्रबंधन कोष। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि nirogi Rajasthan yojana को बूस्ट देने के लिए किस कोष की स्थापना की गई, उसका नाम होगा निरोगी Rajasthan प्रबंधन कोष। साथ ही में कितना बजट उस कोष पर एलोकेट किया गया, तो ध्यान रखना 100 करोड़ रुपए के इस निरोगी Rajasthan प्रबंधन कोष की स्थापना यहाँ पर की गई है। I think यहाँ पर सबको क्लियर होगा कितना बजट उस फंड पर एलोकेट किया गया है और क्यों इस फंड की स्थापना की गई है। nirogi Rajasthan yojana को बूस्ट देने के लिए, इस अभियान को गति प्रदान करने के लिए ये फंड जारी किया गया है। साथ ही में ध्यान रखना, जो ये फंड बनाया जाएगा इस फंड में से प्रत्येक ज़िले को एक करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे ताकि वो जो आपका कैंपेन है उसको मैनेज कर सके, उसके प्रचार प्रसार से रिलेटेड चीज़ें सारी की सारी उससे रिलेटेड जो भी वो कॉन्फ्रेंस वगैरह आयोजित करेंगे वो अच्छे से उसका आयोजन कर सके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में क्या फैल सके, इसकी अवेयरनेस को फैलाया जा सके। तो ध्यान रखना है nirogi Rajasthan प्रबंधन कोष किसके लिए, nirogi Rajasthan yojana को बूस्ट देने के लिए, उसको अवेयरनेस फैलाने के लिए, उसका जो कैंपेन है उसको मैनेज करने के लिए हर ज़िले को एक एक करोड़ रुपए यहाँ से दिए जाएंगे। फंड बनाया गया है सौ करोड़ रुपए का, सबको क्लियर होगा यहाँ से, ठीक है। नेक्स्ट पेज पर अपन चलते हैं यहाँ से, अब देखो, ठीक है, नेक्स्ट पेज पर अपन आते हैं यहाँ पर। अब देखो नेक्स्ट पेज पर दो दो तीन क्वेश्चन और भी महत्वपूर्ण बनेंगे, आप देख सकते हैं दो, दो क्वेश्चंस को, क्या क्या क्वेश्चंस यहाँ से आपको मिलेंगे। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपके लिए ताकि आपको और भी क्लियर यहाँ पर दिखेगा। देखो यहाँ पर एक दिखेगा, अभी आप देखोगे कि Rajasthan गवर्नमेंट द्वारा एक digital health survey करवाया जाएगा। कि क्या करवाया जाएगा अगले वर्ष के लिए, क्योंकि आप ध्यान रखना बजट के लिए सारी की सारी चीज़ें बजट में हम क्या करते हैं, आवंटित करते हैं। बजट में स्कीम के लिए फंड एलोकेट किया जाएगा, ये बताया जाएगा इस बजट के तहत हम ये स्कीम लाने वाले हैं, लेकिन इम्प्लीमेंट अब धीरे-धीरे होना स्टार्ट होगी। तो आप देखोगे संपूर्ण Rajasthan के नागरिकों के लिए digital health survey लाने का यहाँ पर इन्होंने निर्णय लिया है। क्या आएगा, digital health survey. आप यहाँ से देख सकते हो digital health survey कराए जाने का यहाँ पर निर्णय लिया है। आपको मैं एक और चीज़ बता दूं, अगर आपको पता हो आजकल केरला गवर्नमेंट के द्वारा सबसे पहले क्या लॉन्च की गई, डिजिटल लिटरेट, एक टर्म लॉन्च की गई जिसका नाम है डिजिटल लिटरेट। आपने सुना होगा मेल साक्षरता सुना होगा, मेल लिटरेसी सुना होगा, फीमेल लिटरेसी सुना होगा, जिसको हम बोलते हैं पुरुष साक्षरता या महिला साक्षरता। अब केरला गवर्नमेंट ने क्या किया है, केरला गवर्नमेंट एक नया डेटा इकट्ठा कर रही है, उसमें उन्होंने बोला है कि डिजिटल लिटरेसी कितनी है, कितने ऐसे लोग हैं जो डिजिटली साक्षर है, कितने ऐसे लोग हैं जो डिजिटल चीज़ों का यूज़ कर पाते हैं। तो उसी का भारत Rajasthan में भी धीरे धीरे बढ़ावा दिया जा रहा है, डिजिटलाइजेशन को हेल्थ सेक्टर में प्रमोट किया जा रहा है, इसलिए यहाँ पर digital health survey करवाए जाने का निर्णय यहाँ पर इन्होंने लिया है। साथ ही में एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा आप लोगों के लिए, वो क्वेश्चन क्या होगा, वो क्वेश्चन पूछा जाएगा early intervention centre, early intervention centre की स्थापना यहाँ पर की जाएगी। किसके लिए? डिसेबिलिटी की पहचान करने के लिए या निःशक्तता की पहचान करने के लिए हमारी सरकार द्वारा जिला स्तर पर early intervention center की स्थापना की जाएगी। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे उन लोगों का समय पर इलाज प्रारंभ हो सकेगा। आपने देखा होगा कि डिसेबिलिटी के लेवल अलग-अलग होते हैं, किसी को 30% डिसेबिलिटी होती है, किसी को 40 होती है, किसी को 60 होती है। तो उस डिसेबिलिटी को बढ़ने से रोका जाए, उसके लिए सरकार द्वारा जिला स्तर पर क्या स्थापित किए जाएंगे? Early intervention center. तो क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि early intervention center किन के लिए स्थापित किए जाएंगे? तो आपको ध्यान रखना है डिसेबिलिटी की पहचान करने के लिए या निःशक्तता की पहचान करने के लिए। क्यों किया जाएगा? ताकि उनका समय पर इलाज हो सके और उनकी डिसेबिलिटी को बढ़ने से रोका जा सके। अगर किसी की 30% है तो उसको बढ़कर 40, 50 या 60 में कन्वर्ट नहीं होने दिया जाए। तो दो क्वेश्चन यहाँ से आपको मिलेंगे, एक तो डिजिटली हेल्थ सर्वे करवाए जाने का निर्णय और early intervention center कराने का निर्णय। साथ में एक और चीज़ यहाँ पर इन्होंने की है, आपने देखा होगा आजकल काफ़ी ज़्यादा अडल्ट्रेशन होने लगा है, काफ़ी ज़्यादा मिलावट दे, देखी जाने लगी है। आप देखोगे मावे में मिलावट, दूध में मिलावट, हर चीज़ में मिलावट काफ़ी ज़्यादा आने लगी है। तो मिलावटखोरों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करने के लिए एक सेपरेट अथॉरिटी बनाई जाएगी, उसकी घोषणा यहाँ पर की गई है। क्या नाम होगा अभी उसको यहाँ पर क्लेरिफाई नहीं किया गया है। सिर्फ बजट के अंदर यही घोषणा की गई है कि अडल्ट्रेशन के विरुद्ध स्ट्रिक्ट एक्शन लेने के लिए एक अथॉरिटी की गठन यहाँ पर किया जाएगा। साथ में एक फास्ट ट्रैक कोर्ट्स भी यहाँ पर बनाई जाएगी ताकि उन मिलावटखोरों के विरुद्ध त्वरित कार्रवाई की जा सके। ये चीज़ भी यहाँ पर लाई गई है। तो दो क्वेश्चन इस पैराग्राफ से मिलेंगे, digital health survey और early intervention center. आप लोग नोट्स भी बना सकते हैं जिनको नोट्स बनाने हैं। और तीसरा क्वेश्चन मिलेगा आपको मिलावटखोरों या अडल्ट्रेशन को रोकने के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना प्लस एक अथॉरिटी की स्थापना यहाँ पर की जाएगी। आप लोगों को ये क्लियर होगा I think, ठीक है। तो ये वाले दोनों, अ, मैंने आपको क्लियर करवा दिए हैं। अब आगे चलते हैं, यहाँ तक सब लोगों को क्लियर है सारी चीज़ें, ठीक है। अब देखो आगे चलते हैं वापस हम लोग, थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ मैं वापस से आप लोगों के लिए। I think सबको विजिबल होगा यहाँ से। अब अब देखो अब क्वेश्चन क्या बनेगा, ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको Rajasthan के सब एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे, इसलिए प्रॉपर आप सब लोग नोट्स बना लीजिएगा इन सब चीज़ों का, ठीक है। पहली चीज़ हम यहाँ पर देखते हैं, आपने देखा कि पीपाड़ सिटी एवं फलोदी के राजकीय अस्पताल को जिला अस्पताल का दर्जा यहाँ पर प्रदान किया गया है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है निम्न में से किन राजकीय अस्पतालों को जिला चिकित्सालय का दर्जा दिया जाएगा, तो उसमें नाम है पीपाड़ सिटी और दूसरा है आपका फलोदी। तो ध्यान रखना है इन दो जो राजकीय अस्पताल है उनको किसका दर्जा दिया जाएगा? जिला चिकित्सालय का या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स का, इनको यहाँ पर दर्जा दिया जाएगा। तो ध्यान रखना है कौन कौन से हैं, पीपाड़ सिटी एवं फलोदी के राजकीय अस्पतालों को। ठीक है, इस पैराग्राफ में इतना ही क्वेश्चन है। अब जो नेक्स्ट चीज़ है वो काफ़ी महत्वपूर्ण आ जाती है। नेक्स्ट पैराग्राफ अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है आप देखोगे, आपको पता है अभी मैंने बताया कि मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना भी चलती है और मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना भी चलती है। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना के तहत कितनी दवाइयाँ निःशुल्क बांटी जाती है, तो उनकी संख्या है सेवन ज़ीरो नाइन। कितनी दवाइयों दवाइयाँ हैं प्रेजेंटली? सेवन ज़ीरो नाइन। ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अभी हाल ही में मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के तहत किन किन नई दवाइयों को सम्मिलित किया गया है। उसका आंसर होगा कैंसर की दवाई, किडनी की दवाई और लीवर। कितनी कौन कौन सी दवाई? कैंसर वाली, किडनी वाली और लीवर की दवाइयों को अभी हाल ही में मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना के तहत सम्मिलित किया गया है। तो टोटल दवाइयों की संख्या कितनी हो गई अब? सेवन ज़ीरो नाइन। तो ये दोनों क्वेश्चन इस पैराग्राफ से आपको देखने को मिलेंगे कि कौन-कौन सी दवाइयों को सम्मिलित किया गया है और टोटल दवाइयों की संख्या कितनी हो गई है। तीसरा क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि आप देखोगे कि कैंसर की जो पेशेंट है वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। तो कैंसर के पेशेंट की इफ़ेक्टिव मॉनिटरिंग के लिए एक रजिस्ट्री सिस्टम प्रारंभ किया जाएगा जिसका नाम होगा Cancer registry system. क्या होगा जिसका नाम? Cancer registry system. क्यों प्रारंभ किया जाएगा? इसका कारण है कैंसर की इफ़ेक्टिव मॉनिटरिंग करना। इसमें आप देखोगे राजकीय एवं निजी दोनों गवर्नमेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल में जो कैंसर के मरीजों का रजिस्ट्रेशन होगा वो कंपलसरी होगा, ताकि जो फ्यूचर में जितने भी कैंसर मरीज होंगे या पेशेंट होंगे उनको प्रॉपर गाइडेंस यहाँ से मिल सके। तो देखो Rajasthan गवर्नमेंट के द्वारा कैंसर की इफ़ेक्टिव मॉनिटरिंग के लिए Cancer registry system स्टार्ट किया गया है। इस सिस्टम के तहत चाहे आपका गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो चाहे प्राइवेट हॉस्पिटल हो, वहाँ पर कैंसर के जो पेशेंट है उनका रजिस्ट्रेशन कंपलसरी होगा, जिससे फ्यूचर में कैंसर पेशेंट के बारे में अपन को प्रॉपर गाइडेंस मिल सके। तो इस पैराग्राफ से दो क्वेश्चन है, दवाइयों की संख्या कितनी है, कौन-कौन सी नई दवाइयाँ सम्मिलित की गई और Cancer registry system किस तरह से कार्य करेगा। आई थिंक सबको क्लियर होगा ये चीज़। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखो ये यहाँ तक सबको क्लियर है। उसके अलावा एक और चीज़ में आपको यहाँ पर क्वेश्चन बनेगा, आपको यहाँ पर आप देखोगे एमआरआई और सीटी स्कैन स्कैन सीटी स्कैन का नाम सब लोगों ने सुना होगा। तो यहाँ पर तीन जगह, जयपुर में, जोधपुर में और बीकानेर में कैंसर की जांच हेतु पीईटी सीटी मशीन उपलब्ध करवाई जाएगी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि अभी हाल ही में कैंसर की जांच हेतु पीईटी सीटी स्कैन मशीन कहाँ कहाँ पर उपलब्ध करवाए जाने की घोषणा बजट 2020-21 में की गई है। तो आंसर होगा जयपुर, जोधपुर और बीकानेर। इन तीनों जगहों पर पीईटी सीटी स्कैन जो कैंसर की जांच के लिए उपलब्ध कराई जाएगी। सबको क्लियर है?
यहाँ तक आई थिंक सबको क्लियर होना चाहिए। ठीक है, फिर हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक सबको क्लियर है? ओके, ठीक है, नेक्स्ट पैराग्राफ पे आते हैं हम लोग अब। ठीक है, अब नेक्स्ट पर आते हैं हम। देखो नेक्स्ट पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यहाँ से भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाला है। यहाँ पर क्वेश्चन क्या बनेगा, आपको पता है अभी एसएमएस हॉस्पिटल द्वारा सक्सेसफुली हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया था। तो क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि बेसिकली दो हार्ट ट्रांसप्लांट हो चुके हैं successfully by SMS hospital Jaipur. तो पूछा जाएगा कि राज्य का पहला, प्राइवेट हॉस्पिटल की बात नहीं कर रहा हूँ, राज्य का पहला गवर्नमेंट हॉस्पिटल कौन सा है जहाँ पर सक्सेसफुली हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया है, उसका नाम होगा एसएमएस हॉस्पिटल जयपुर। क्या नाम होगा उसका? SMS hospital jaipur. तो आप देख सकते हो राज्य का पहला एवं दूसरा जो सक्सेसफुली हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया है वो एसएमएस हॉस्पिटल जयपुर में किया गया है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, यहाँ से क्वेश्चन बनने के मैक्सिमम चांसेस है, तो इस चीज़ को आपको बिल्कुल क्लियर रखना है। ठीक है, यहाँ पर इतना ही ये क्वेश्चन बनेगा। नेक्स्ट पे आगे बढ़ते हैं अपन अब। ठीक है, यहाँ तक आई थिंक सबको क्लियर होगा कि जो फर्स्ट और सेकंड सक्सेसफुल हार्ट ट्रांसप्लांट, मैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की बात कर रहा हूँ, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में सबसे टॉप पहले किसने किया? एसएमएस हॉस्पिटल ने हमारे Rajasthan के अंदर। ठीक है, आगे आ जाइए। अब आगे आप यहाँ पर देखोगे, मैंने आपको Cancer registry system समझाया अभी। ठीक है, उसके अलावा नेक्स्ट पेज पे आइए आप लोग। यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं, हाँ यहाँ से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, जो आपको यहाँ पर बजट के अंदर मिलेगा। आयुर्वेद डिपार्टमेंट के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर देखने को आपको मिलेगी। देखो अभी तक आपको पता लगेगा कि राज, Rajasthan में एक भी राजकीय होम्योपैथिक कॉलेज नहीं है, होम्योपैथी कॉलेज Rajasthan में एक भी नहीं है। तो अभी बजट में अजमेर एवं जोधपुर में होम्योपैथी कॉलेज की शुरुआत करने का प्रस्ताव लाया गया है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Rajasthan में कहाँ पर गवर्नमेंट होम्योपैथी कॉलेज की स्थापना की जाएगी, तो आंसर होगा उसका अजमेर एवं जोधपुर। अभी तक ध्यान रखना, Rajasthan में एक भी गवर्नमेंट होम्योपैथी कॉलेज नहीं है, तो इसकी स्थापना कहाँ पर की जाएगी? अजमेर एवं जोधपुर में। आई होप यहाँ तक आप सब लोगों को बिल्कुल क्लियर होगा। ठीक है, सबको क्लियर है? ठीक है, वापस से आगे बढ़ते हैं हम लोग। ठीक है, वापस से आगे आ जाइए। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा पहला संकल्प खत्म होता है। यहाँ पर आप देखोगे हमारा फर्स्ट संकल्प स्टार्ट किया था हमने nirogi Rajasthan वाला, पहला संकल्प यहाँ पर हमारा ख़त्म हो चुका है। तो आज हमने इस सीरीज़ में क्या-क्या डिस्कस किया, इस सीरीज़ के अंदर आज हमने स्टार्ट किया था कि बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर पर Rajasthan का कितना एक्सपेंडिचर है, आपका एजुकेशन पर कितना है, आपका मेडिकल पर कितना है, आपका एग्रीकल्चर पर कितना है, आपका रूरल डेवलपमेंट पर कितना है। तो पहला हमने वो चीज़ सीखा। दूसरा हमने देखा कि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन और Rajasthan का क्या कोरिलेशन है, Rajasthan को कितना शेयर अलोकेट किया है। तीसरा हमने देखा कि Rajasthan में जो टैक्सेस से रेवेन्यू आता है उसमें सबसे ज़्यादा रेवेन्यू किसका आता है, किस टैक्स का रेवेन्यू आता है सबसे ज़्यादा, किसका सबसे कम आता है। फोर्थ हमने देखा कि Rajasthan के अंदर अगर आपने देखा हो per capita income कितनी है, हमारी अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितनी है, हमारा अलग अलग सेक्टर में कितना कितना कंट्रीब्यूशन है। तो हमने नेक्स्ट चीज़ ये जानी। उसके बाद हमने देखा कि Rajasthan Budget के अंदर सात संकल्प है, तो अलग अलग संकल्प हमने सातों देखे। उसके बाद आज हमने स्टार्ट किया पहला संकल्प nirogi Rajasthan, जिसमें हमने nirogi Rajasthan yojana के बारे में जाना। उसके अलावा हमने देखा कि अभी हमारा निरोगी Rajasthan प्रबंधन को सौ करोड़ रुपए से स्थापना की गई है, उसके बारे में हमने जाना। उसके बाद पूरा का पूरा सेक्टर, चाहे हमारा वो SMS heart transplant से रिलेटेड हो, चाहे Cancer registry system हो, चाहे पीईटी सीटी स्कैन मशीन हो, चाहे पीपाड़ एवं फलोदी को जो आपका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का दर्जा मिला हो, तो सारे के सारे क्वेश्चंस जो पहले संकल्प से रिलेटेड बन सकते थे वो हमने यहाँ पर कवर कर लिए हैं। तो आज की सीरीज़ में हम इतना ही रखेंगे। जो हमारा नेक्स्ट Part-3 होगा उसमें हम स्टार्ट करेंगे दूसरा संकल्प से, जहाँ पर हम बात करेंगे संपन्न किसान की, देखेंगे और भी क्या-क्या एनालिसिस यहाँ पर आ सकते हैं, कौन-कौन सी स्कीम हम यहाँ पर लिंक कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ों के लिए आप, आपको Part-3 का इंतज़ार करना पड़ेगा, जो कि मोस्ट प्रोबेबली हम कल इसको लॉन्च कर देंगे। अभी तक जिन लोगों ने भी Part-1 नहीं देखा है, पहले Part-1 जरूर जाकर देखें ताकि आपको Part-2 समझने में कोई भी दिक्कत नहीं आए। Part-1 आपके बेसिक्स क्लियर करेगा जो बजट से रिलेटेड होंगे। Part-2 में आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो हमने आज कवर करी है। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से आप हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ले सकते हो बजट से रिलेटेड और सारा का सारा बजट का कवरेज कर सकते हो। आज के लिए इतना ही। आप सब लोगों के सहयोग के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते।